नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों बेसिकली Nilgiri Biosphere Reserves के बारे में, जो हमारे यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Nilgiri Biosphere Reserves जो है इंडिया का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व्स है। आपने नीलगिरी हिल्स के बारे में सुना होगा, जो हमारे वेस्टर्न घट्स और ईस्टर्न घट्स जहां मिलते हैं ना दोस्तों, ये नीलगिरी हिल्स है। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे ये जो वीडियो में Veerappan का चेहरा क्या कर रहा है। अब दोस्तों तीन चार महीने पहले आपके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था आर्ट ऑफ रिमेंबरिंग करके, जिसमें मैंने आपको बोला था अगर आपको चीज़ों, चीज़ें याद रखना है तो आपको रिलेट करना होगा। जब तक आप रिलेट करके नहीं पढ़ोगे ना, आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा। ये जो पॉइंट है यूपीएससी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूपीएससी के जो सिलेबस है वो बहुत ज़्यादा वास्ट है। अब आपको चीज़ों को याद रखना है साथ साथ, तो आपको चीज़ों को रिलेट करना होगा। हम इस वीडियो में यही कोशिश करेंगे दोस्तों। वैसे ये जो Veerappan नाम का एक बैंडिट, एक डाकू थे, छत्तीस साल के लिए Nilgiri Biosphere Reserves के अंदर कई सारे फॉरेस्ट में अपना राज चलाते थे। इसके बारे में भी हम थोड़ी बायोग्राफी देखेंगे, काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अब इसके साथ साथ हम Nilgiri Biosphere Reserves के बारे में भी थोड़ा बहुत जान लेंगे। तो दोस्तों आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। शुरू होने से पहले दोस्तों आपके साथ में एक एग्जाम्पल शेयर करना चाहता हूं, आप कैसे चीजों को रिलेट करके याद रख सकते हो। ये जो आप फोटो में देख रहे हो ना, ये है पैंगोंग सो लेक। पैंगोंग सो लेक अभी तो काफी न्यूज में है क्योंकि इंडिया चाइना स्टैंड ऑफ इधर ही किनारे हुआ था। पर दोस्तों सालों पहले थ्री इडियट्स मूवी की जो क्लाइमैक्स सीन है, जिसमें करीना कपूर एक स्कूटर में आती है, वो पैंगोंग सो के किनारे में ही शूट हुआ था। तो इससे हमें याद हो गया पैंगोंग सो लेक के बारे में। अगर कोई एग्जामिनेशन में आपसे पूछा कि पैंगोंग सो लेक कहाँ है, तो आप आराम से बता सकते हैं ये लद्दाख में है। तो इसी तरह हमें चीजें याद रखते हैं। तो यही कोशिश मैं करूंगा दोस्तों, Nilgiri Biosphere Reserves के फॉरेस्ट के बारे में आपको याद रखना है तो आपको कुछ ना कुछ चीजें उसके साथ कनेक्ट करना होगा। तो Veerappan, Veerappan तो आपको याद रहेगा ही रहेगा क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग होने वाली उसकी जो कहानी है। तो इसके साथ साथ हम Nilgiri Biosphere Reserves के बारे में भी पढ़ाई करें। शुरुआत करते हैं दोस्तों Veerappan। Veerappan का पूरा नाम था कूसे मुनिस्वामी Veerappan, जिनका जन्म उन्नीस सौ बावन अठारह जनवरी को हुआ था। अब इनके बारे में तो सारे इंडिया जानते हैं दोस्तों, क्योंकि इतने सारे आर्टिकल्स लिखे हैं इनके बारे में, इतने सारे इंटरव्यूज लिए गए हैं, इतने सारे मूवीज रिलीज हो चुका है इनके बारे में। Even Malayalam, Tamil, Telugu, Kannada, regional south India languages में तो मूवी निकला ही निकला, और ऊपर से राम गोपाल वर्मा जी ने हिंदी में भी एक मूवी रिलीज किया था Veerappan नाम का, जिससे Veerappan के बारे में सबको पता चल गया था। अब देखो इनका सबसे बड़ा काम था sandalwood smuggling and poaching of elephants in scrub lands, in forest lands of Tamil Nadu, Karnataka and Kerala.
ये फॉरेस्ट के अंदर रहते थे, इनका एक बड़ा गैंग भी रहता था, इनके साथ एम्यूनिशंस, गन्स वगैरह रहते थे और सैंडलवुड स्मगलिंग करता था जो इलीगल है। सैंडलवुड जो चंदन की लकड़ी होती है उसको काटने का परमिशन किसी के पास नहीं है सिवाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास है, ठीक है। अब देखो और क्या करते थे, एलिफेंट्स, हाथियों का शिकार करते थे, किसके लिए? टस्क के लिए, जिसका वैल्यू इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ज्यादा है, राइट। अब दोस्तों ऐसे बोला जाता है दाऊद इब्राहिम के बाद सबसे ज्यादा हेड वैल्यू रखा था इंडियन गवर्नमेंट ने इसका 5 करोड़ रुपया, ठीक है। तो आप समझ सकते हो Veerappan कितने खतरनाक थे। देखो, he was wanted for killing approximately 184 people, about half of whom were police officers, forest officials, and also wanted for poaching more than 500 elephants. 500 से ज्यादा हाथियों को मारा है, 184 पीपल जिसमें पुलिस ऑफिसर्स थे, फॉरेस्ट ऑफिसर्स थे, इनको मारा है, एंड 65,000 किलोग्राम्स ऑफ सैंडलवुड इन्होंने स्मगल किया है जिसका वैल्यू है 143 करोड़, एंड 16 करोड़ का आइवरी भी स्मगल किया है। तो क्या-क्या कांड किया है Veerappan जी ने। The battle to capture Veerappan cost the governments of Karnataka and Tamil Nadu 100 crore. देखो दोस्तों, Karnataka government and Tamil Nadu government ने साथ मिलकर एक ऑपरेशन भी कॉन्स्टिट्यूट किया था जिसका नाम था ऑपरेशन कोकून, ठीक है, जिसमें खर्चा हुआ था दोनों गवर्नमेंट को करीब 100 करोड़ का। तो आप समझ सकते हो Veerappan कितने खतरनाक टाइप का इंसान थे। Veerappan की क्रिमिनल करियर की शुरुआत उनका अंकल साल्वे गौंडर, जो खुद एक notorious poacher and sandalwood smuggler थे, उनको असिस्ट करते हुए शुरू हुआ था। पहले वो सैंडलवुड काट के बेचते थे एंड आइवरी कलेक्ट करते थे हाथियों को मार के। कुछ रिपोर्ट्स के हिसाब से यह बोला जा रहा है कि Veerappan ने करीब 2000 से 3000 हाथियों को मारा है। इनको सबसे पहले अरेस्ट किया था 1972 में। After his, after committing his murder at the age of 17, he began killing those who resisted his illegal activities. तो बेसिकली कहने का मतलब ये है दोस्तों, जितने भी लोग उनके अगेंस्ट पुलिस को इन्फॉर्म किया या इनके इलीगल एक्टिविटीज के अगेंस्ट खड़ा हुआ ना, वो सबको Veerappan मार देते थे। 1987 में Veerappan kidnapped and murdered a Sathyamangalam district forest officer. अब दोस्तों आ रही है ज्योग्राफी की बात। Sathyamangalam district forest officer, Sathyamangalam forest जो है ना दोस्तों, Nilgiri Biosphere Reserves में एक इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट एरिया है जहां Veerappan अपना घर बना रखा था। बेसिकली वो फॉरेस्ट ही था, वो अपना घर जैसे ही था। आपको इस फोटो में दिख रहा है उस फॉरेस्ट में टहलते हुए Veerappan एंड हिज गैंग नजर आ रहा है। अब इंडियन गवर्नमेंट इनके ऊपर अटेंशन तब डाला था 1987 में सत्यमंगलम डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर को यह मार दिया था। फिर देखो एक सीनियर आईएफएस ऑफिसर को मारा था पंडलपल्ली श्रीनिवास को नवंबर 1991 में। अगस्त 1992 में एक सीनियर पुलिस ऑफिसर्स का पार्टी था, उसमें गोली चलाया था, तब एक सीनियर आईपीएस ऑफिसर हरि कृष्णा मर गए थे।
Veerappan was not averse to killing civilians and killed a man from his native village for travelling in a police jeep. देखो दोस्तों, इंडिया में कई सारे डाकू हुआ करते थे, पर कुछ डाकू ऐसे होते थे जो बड़े-बड़े लोगों को पकड़ते थे, मारते थे, जो भी कोई सोशल कॉज के लिए। हमने कई कहानी सुने हैं ऐसे, पर Veerappan ऐसा नहीं था। Veerappan के अगेंस्ट कोई भी खड़ा हुआ, चाहे वो हायरार्की में कितना ऊपर हो नीचे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता था उन्हें। वो चाहे वो छोटा आदमी हो बड़ा आदमी हो, सबको मार देता था। ऐसे एक डर बना के रखा हुआ था Veerappan ने। अब देखो ये जो फोटो में आपको दिख रहा है ना दोस्तों, ये है राजकुमार। एक्चुअली पूरे साउथ इंडिया में Veerappan तब जाके फेमस हुआ था जब Veerappan ने राजकुमार को किडनैप किया था। अब दोस्तों राजकुमार जो है कर्नाटका फिल्म इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता था। कन्नड़ा पीपल के लिए राजकुमार, जैसे तमिलनाडु में रजनीकांत है, आंध्र प्रदेश में एनटीआर थे, ठीक है, तो ऐसे राजकुमार को भी मानते थे। इनको वो किडनैप किया था। राजकुमार जो है एक मल्टी टैलेंटेड आदमी थे, जो खुद एक गायक थे, म्यूजिक कंपोजर थे, एक्टर थे, ठीक है, तो सब कुछ थे। इनको वो किडनैप किया था रैंसम के लिए, फिर जाके रैंसम पकड़ाया, तब जाके छोड़ा था इनको। ये काफी न्यूज में आया था उस टाइम पर, तब जाके Veerappan और नोटोरियस बन गए। अब दोस्तों देखते हैं वैल्यू ऑफ टस्क। Veerappan एक आइवरी के पीछे क्यों पड़े थे? Poachers kill elephants for their valuable tusks. A single pound of ivory can sell for $1,500 and a tusk can weigh 250 pounds. एक सिंगल पाउंड आइवरी का वैल्यू है $1,500 और एक एवरेज टस्क जो है ये 250 पाउंड्स तक होते हैं। तो आप समझ सकते हो कितनी वैल्यू है। Poaching has been soaring in the past decade. केवल Veerappan पोचिंग नहीं करते दोस्तों, ऐसे कई सारे डाकू है, कई सारे लोग हैं जो पोचिंग करते हैं अभी भी। एक रिपोर्ट आया था 2007 से लेके 2014 तक अफ्रीका में जो सवना एलिफेंट्स है, सवना क्या है, ग्रासलैंड्स इन अफ्रीका है, उधर 3,52,000 हाथियों को मारे थे ओनली फॉर टस्क। इंडिया का एक फॉरेस्ट ऑफिशियल का कहना यह है, 1 kilo of ivory elephant tusk is priced at rupees 25,000 per kilo in Indian market, 35,000 per kilo in the international market. And एक एवरेज आइवरी किलोग्राम के हिसाब से बताएँगे तो देखो 16 किलो तक होता है, 16, 17, 18 तक होता है बड़े-बड़े हाथियों का। अब दोस्तों ये डीआरआई सिलगुरी का पकड़ा हुआ, सीज किया हुआ आइवरी है। आप मुझे बताइए डीआरआई का फुल फॉर्म क्या हो सकता है इसमें। अब दोस्तों फाइनली Veerappan के डेथ के बारे में, इतने सारे कांड कर चुके थे कि तमिलनाडु पुलिस और कर्नाटका पुलिस इनके पीछे पड़े थे। तमिलनाडु पुलिस का एक स्पेशल टास्क फोर्स था जिनको लीड कर रहे थे N K Senthamarai Kannan IPS and K Vijay Kumar IPS, जिनका फोटो मैं इधर डाला हूं। अब दोस्तों इनको पकड़ा कैसे? तमिलनाडु स्पेशल टास्क फोर्स का एक ऑपरेशन था, ऑपरेशन कोकून, जो Veerappan को पकड़ने के लिए बना था। अब देखो दोस्तों क्या हुआ था, काफी महीनों से Veerappan और इनके एसोसिएट्स के पीछे पड़े थे तमिलनाडु स्पेशल टास्क फोर्स। एक बंदा को, एक पुलिसमैन को इनका दोस्त बना दिया।
दोस्त बना के एक दिन जब इनके तबीयत खराब थी, इनको धर्मपुरी में हॉस्पिटल में लेके जा रहा करके एंबुलेंस में चढ़ा दिया। और ये बोला जाता है दोस्तों, Veerappan ने अपना जो शान और इनकी पहचान है, जो मूछ है, मूछ को शेव किया था और एंबुलेंस में चढ़ गए उनको नहीं पहचानने के लिए। फिर भी पुलिस फोर्स को तो ये बात पता था और एंबुलेंस में चढ़ा दिया, थोड़ा दूर जाके जंगल के बीच में रोक दिया एंबुलेंस को। एंबुलेंस को रोकने के बाद जैसे ड्राइवर उतर गए तो पुलिस जो गन लेके खड़े थे, पूरा एंबुलेंस को कवर किया था, उनको वार्निंग दिया कि सरेंडर हो जाओ। जब उन्होंने माना नहीं, पूरा एंबुलेंस के ऊपर फायर किया और फायरिंग में Veerappan के सिर में एक गोली लग गया था और उधर ही वो उनका मौत हो गया। Entire operation was named Operation Cocoon, मैंने आपको बता दिया, जिसमें Veerappan का associate Sethukuli Govindan, Chandre Gowdar and Sethumani were also killed in the operation. Since Veerappan death, Gopinatham has been promoted as a destination for ecotourism by Karnataka State Department of Forest and Tourism. Veerappan के मौत होने के बाद गोपीनाथम जो विलेज था जहां Veerappan रहता था, उसको इको टूरिज्म डेस्टिनेशन करके कर्नाटका गवर्नमेंट ने प्रमोट भी कर दिया। अब ऑपरेशन कोकून के बारे में, Operation Cocoon was an operation launched by Special Task Force of Tamil Nadu Police to capture the forest brigand Veerappan and his associates who were dominant in Sathyamangalam forest in the South Indian states of Tamil Nadu, Karnataka and Kerala. ये जो सत्यमंगलम फॉरेस्ट है दोस्तों, देखो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तीन स्टेट में कवर्ड है, स्प्रेड है बेसिकली, तमिलनाडु में, कर्नाटका में एंड केरला में। Operation was headed by K Vijay Kumar, N K Senthamarai Kannan Yadava, दोनों आईपीएस ऑफिसर्स थे। ये जो फोटो में आपको दिख रहा है ये है सेंतामरे कन्नन आईपीएस, राइट। अब दोस्तों देखो, यही था वो एम्बुलेंस जिसमें एक पुलिस मैन ने Veerappan को समझा के कन्विंस करके हॉस्पिटल लेके जा रहा करके चढ़ा दिया था। और आप देख ही रहे हो जिसमें गोली जहां हर जगह गोली लगा हुआ है, ठीक है, ऊपर नीचे सब, ऐसे Veerappan को मार दिया था। अब दोस्तों Veerappan जी के बारे में काफी कुछ बता दिया, अब थोड़ा ज्योग्राफी पढ़ लेते हैं। Veerappan कहाँ रहते थे? सत्यमंगलम फॉरेस्ट एरिया में, जो केरला, कर्नाटका एंड तमिलनाडु में स्प्रेड है। अब ये सत्यमंगलम फॉरेस्ट एरिया कौन से बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर आता है? वो है नीलगिरी। सबसे पहले हम समझते हैं ये बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होता है। It is an international designation given by United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. अब देखो दोस्तों, बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है? सिंपल भाषा में यह है दोस्तों, एक बहुत बड़ा एरिया होता है जो प्रोटेक्टेड है, जिसके अंदर नेशनल पार्क्स होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होता है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स होता है, जहां tries to balance economic and social development and maintenance of associated cultural values along with the preservation of nature. देखो, humans, birds, animals, nature सब कोई एक्सटेंशन में हार्मनी में रहना चाहिए, डेवलपमेंट भी होना चाहिए, साथ-साथ नेचर को प्रिजर्व भी करना है। यह है बायोस्फीयर रिजर्व का मेन मैंडेट।
They are special environments for both people and nature and are living examples of how human beings and nature can coexist while respecting each other's needs. सबको साथ में खुशी-खुशी रहना चाहिए, ये है बायोस्फीयर रिजर्व का मतलब दोस्तों। अगर मैं बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में थोड़ा डीप चले जाऊं तो इसमें तीन डिवीजन है। एक है सबसे अंदर वाला कोर जोन, फिर है बफर जोन, फिर है ट्रांजिशन जोन। इसके बारे में भी थोड़ा बहुत देख लेते हैं। देखो दोस्तों, कोर एरियाज का मतलब क्या होता है, सबसे अंदर जो आता है ये मोस्ट प्रोटेक्टेड एरिया होता है, जिसमें national parks, wild life sanctuaries ये सब होता है। जितने भी area wild life protection act 1972 के अंदर आता है वो सब कोर जोन में आता है। नेक्स्ट है बफर जोन। बफर जोन क्या है? It surrounds the core zone and activities are managed in this area the way it help in the protection of the core zone and its natural condition. तो बेसिकली इसको प्रोटेक्ट करना बफर जोन का सबसे इंपॉर्टेंट काम है। इधर थोड़ा बहुत चलेगा, लिमिटेड टूरिज्म, फिशिंग, ग्रेजिंग सब चल सकता है। इसके ऊपर है आउटरमोस्ट जोन, जिसको बोलते हैं ट्रांजिशन जोन। ये क्या है? Zone of cooperation where the human ventures and conservation are done in harmony. देखो इधर थोड़ा बहुत ह्यूमन डेवलपमेंट हो सकता है, टूरिज्म प्रमोट कर सकता है, पर ये एक बात ध्यान में रखना है कि नेचर का कंजर्वेशन एटमोस्ट प्रायोरिटी है। नेचर थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए थोड़ा बहुत कर सकते हैं ह्यूमंस जो है, ह्यूमन सेटलमेंट्स भी हो सकता है जो ट्रांजिशन जोन में, बट इसके लिए परमिशन लेना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि प्रिजर्वेशन ऑफ नेचर हमारी एटमोस्ट प्रायोरिटी है। तो आप जान गए बायोस्फीयर रिजर्व का तीन भाग क्या क्या है, एक कोर एरिया सबसे अंदर, फिर बफर जोन है, फिर ट्रांजिशन जोन है, ठीक है। ट्रांजिशन जोन में सेटलमेंट्स आता है, क्रॉपलैंड्स आता है, मैनेज फॉरेस्ट आता है, areas for intensive recreation, recreation के लिए भी कुछ एरिया बना सकते हैं, राइट। अब देखो दोस्तों इंडिया का बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में, इंडिया में कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स है? टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स है दोस्तों, जिसमें नीलगिरी आपको इधर दिख रहा है। एक्चुअली नीलगिरी एरिया इससे भी बड़ा है, मैं आपको दिखाऊंगा, अलग सा दिखाऊंगा। अगस्त्यमलई बायोस्फीयर रिजर्व जो केरला एंड तमिलनाडु में स्प्रेड है, गल्फ ऑफ मानार जो एक मरीन बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है, गल्फ ऑफ मानार आपको इधर दिख रहा है। ग्रेट निकोबार, शेषाचलम आंध्र प्रदेश में, कच्छ जो है रन ऑफ कच्छ गुजरात में है, फिर पचमढ़ी, पन्ना नेशनल पार्क, अचनाकुमार, अमरकंटक, सिमलीपाल, सुंदरबन जो डेल्टा है गंगा ब्रह्मपुत्रा का, इधर कांचनजोंगा, दिब्रू सैखोवा। दिब्रू सैखोवा तो काफी न्यूज में था क्योंकि इसके आसपास एक ऑयल फील्ड में नेचुरल गैस ब्लोआउट हुआ था, काफी न्यूज में आया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नोकरक दिख रहा है आपको, देहान दिबांग दिख रहा है। तो इतने सारे 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स है इंडिया। अब दोस्तों मैप में आपको मैंने दिखा दिया कौन-कौन सा स्टेट्स में बायोस्फीयर रिजर्व्स है। अब करेक्टली देखते हैं कौन-कौन से स्टेट्स में स्प्रेड है और कब ये बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर हुए थे। Starting from Nilgiri biosphere reserve जो 1986 में डिक्लेयर हुए थे, तमिलनाडु, केरला एंड कर्नाटका। 88 में नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड में है। गल्फ ऑफ मानार जो एक मरीन बायोस्फीयर रिजर्व है तमिलनाडु के नीचे, श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में जो एरिया आता है दोस्तों उधर ही आता है गल्फ ऑफ मानार जो है, extending from Rameswaram island in the north to Kanyakumari in the south of Tamil Nadu and Sri Lanka, ठीक है। फिर नोकरेक है जो मेघालय में है, सुंदरबंस जो वेस्ट बंगाल में है, मानस जो है आसाम में, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व जो उड़ीसा में है, दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो मध्य प्रदेश में है। अगला क्या है, अचनाकमर अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व, ये कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में भी है, छत्तीसगढ़ में भी स्प्रेड है। ग्रेट रन ऑफ कच्छ ये तो गुजरात में है। कोल्ड डेजर्ट जिसमें पिन नेशनल वैली नेशनल पार्क भी है जो हिमाचल प्रदेश में है। कांचनजोंगा ये सिक्किम में है। Agasthyarkoodam biosphere reserve Kerala and Tamil Nadu में स्प्रेड है। ग्रेट निकोबार ये तो बताने की जरूरत नहीं है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में है। दिब्रू सैखोवा जो आसाम में है। दिब्रू सैखोवा दोस्तों इसके आसपास एक बाघजान ऑयल फील्ड था जिसके बारे में हमने वीडियो भी किया था, जहां नेचुरल गैस ब्लो आउट हुए थे, तो ये काफी न्यूज में रहा था। 1997 में दिब्रू सैखोवा को नेशनल सॉरी बायोस्फीयर डिक्लेयर किया था। तो दिब्रू सैखोवा करंट न्यूज से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। शेषाचलम हिल्स आंध्र प्रदेश में, पन्ना मध्य प्रदेश में, पन्ना एक टाइगर रिजर्व भी है, याद रखिए। अब दोस्तों फाइनली नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप मैप देख लीजिए दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बोला था जहां वेस्टर्न घट्स और ईस्टर्न घट्स आके मिलते हैं वहां है नीलगिरी हिल्स। तो नीलगिरी हिल्स के आसपास ही नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है। ये हमारी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का सबसे पहला और सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। जितने भी आपको ग्रीन कलर में इधर दिख रहे हैं ना दोस्तों, ये सब नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में आता है, जिसमें वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, टाइगर रिजर्व्स है, रिजर्व फॉरेस्ट है, और क्या है, नेशनल पार्क्स है, सब कुछ है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में। अब एक एक करके हम देखेंगे। देखो दोस्तों, Nilgiri sub cluster is a part of Western Ghats which was declared a world heritage site by UNESCO in 2012। Nilgiri sub cluster जो है वेस्टर्न घट्स का पार्ट है। वेस्टर्न घट्स को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया था 2012 में। It is the largest protected forest area in India, spreading across Tamil Nadu, Karnataka and Kerala. तो तीन स्टेट्स में है डिवाइडेड। अब देखो यहां जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट एरियाज कौन कौन सा है, Aralam, Mudumalai, Mukurthi, Nagarhole, Bandipur, Silent Valley National Park as well as Wayanad, Karimpuzha, Sathyamangalam wildlife sanctuary. Sathyamangalam के बारे में मैंने आपको बताया था, जो अपना Veerappan का एरिया था। Veerappan का एरिया नहीं, Veerappan उधर ही रहते थे, मैं Veerappan का एरिया बोल रहा हूँ, सॉरी। अब देखो दोस्तों, मैं आपके साथ आपको दिखा देता हूँ इंपॉर्टेंट कौन कौन सा है। देख लीजिए, Brahmagiri wildlife sanctuary Nilgiri biosphere reserve का पार्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। Rajiv Gandhi national park, Bandipur national park, Kalpetta forest complex, Kalpetta area भी वायनाड में आता है, वायनाड डिस्ट्रिक्ट जो केरला का है। इधर क्या है, Mudumalai wildlife sanctuary, Bandipur national park, ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नीचे आने से Silent Valley National Park, Mukurthi National Park, ये भी इंपॉर्टेंट है। वैसे सब कुछ इंपॉर्टेंट है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूं याद रखने के लिए। वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, देखो दोस्तों वायनाड को याद रखने का और एक आइडिया है, वायनाड केरला का एक डिस्ट्रिक्ट भी है जो तमिलनाडु के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, कर्नाटका के साथ भी करता है। वायनाड एक कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है लोकसभा का, जहां से अपना राहुल गांधी जीत के गए थे।
और क्या है, मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो मैंने बता दिया, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इधर आपको दिख रहा है, और कावेरी रिवर ऊपर से बह रही है, आप देख रहे हो ना, उधर एक रंगतिट्टू बर्ड सेंचुरी, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सिरुवानी फुट हिल्स थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, कोयम्बतूर के पास में है। अब देखो, ये fascinating ecosystem of the hill ranges of Nilgiris and its surrounding environments covering a tract of over 5000 square kilometers was constituted as Nilgiris Biosphere Reserve by UNESCO in September 1986. UNESCO ने 1986 सितंबर को Nilgiri Biosphere Reserve डिक्लेयर किया था under its man and biosphere programme. देखो दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को का एक मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है, इसी के अनुसार 1986 को Nilgiri Biosphere Reserve को डिक्लेयर किया था, right. Is India's first and foremost biosphere reserve with a heritage rich its flora and fauna. वो तो होना ही है, वेस्टर्न घाट्स वैसे भी rich in flora and fauna है दोस्तों। ट्राइबल ग्रुप्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, थोड़ा मुश्किल है याद रखना, फिर भी आपको याद रखना ही पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि यूपीएससी प्रीलिम्स की पर्सपेक्टिव में ट्राइबल ग्रुप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बडगास, टोडास, कोटास, इरुलास, कुरुम्बास, पनियास, अडियंस, एडनाडन चेट्टीस, अल्लार, मलयन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा ट्राइबल ग्रुप से उधर आप ये देख लीजिए, जो भी ट्राइबल ग्रुप्स न्यूज़ में आते रहता है ना, वो सब पढ़ना ही पढ़ना है आपको, मैक्सिमम यूपीएससी करंट अफेयर्स से रिलेटेड ही पूछते हैं। अब देखो, पूरा न-, Nilgiri Biosphere Reserve का एरिया है 5520 किलोमीटर स्क्वायर, सबसे ज्यादा है तमिलनाडु में 2500 के आसपास, कर्नाटका में 1500 के आसपास, एंड केरला में सबसे कम है 1455.4 square kilometre. It forms an almost complete ring around the Nilgiri plateau. तो नीलगिरी प्लेट्यू का एक रिंग ही बना देते हैं, ठीक है, जो Nilgiri Biosphere Reserve है। अब इसके थोड़ा क्लाइमेट के बारे में, ट्रॉपिकल से सब ट्रॉपिकल मॉइस्ट ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट है, tropical moist forest of the western slopes of Ghats भी है, to the tropical and sub tropical dry leaf broadleaf forest, tropical dry forest on the east slopes. अब दोस्तों देखो ये कितना इंपॉर्टेंट है आपको पता ही है, इतना इंपॉर्टेंट मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि आप जब क्लाइमेट रीजन्स के बारे में पढ़ते हो ना, बेसिक से पढ़ना पड़ेगा आपको, आपको खुद बताना पड़ेगा एक एक एरिया को समझ के उधर कौन सा क्लाइमेट हो सकता है। अब वेस्टर्न घाट से माउंटेन एरिया है, उधर कौन सा क्लाइमेट हो सकता है, ऊपर से ट्रॉपिकल एरिया में आता है कि नहीं, देखो equator and tropic of Cancer के बीच में आता है, तो ये सब सोच समझ के आपको पढ़ना होगा, इस तरह पढ़ के आपको याद नहीं रहेगा, ठीक है। तो मैंने ऐसे ही लिख दिया। अब रेनफॉल के बारे में, रेनफॉल तो ज्यादा होना ही होना है क्योंकि वो वेस्टर्न घाट्स के आसपास आता है, ऊपर से साउथ वेस्ट मानसून जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सबसे पहला पहुंचता कहाँ है, जुलाई एक को, सॉरी जून एक को केरला में। तो केरला में वेस्टर्न घाट्स है तो रेनफॉल ज्यादा है, 500 millimetre to 7000 millimetre per year. Reserve encompasses three eco region, south western Ghats moist deciduous forest, south western Ghats mountain rain forest, south Deccan plateau dry deciduous forest. ये जो फॉरेस्ट के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, कौन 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 सा फॉरेस्ट है, वेस्टर्न घाट्स का मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट है, वो तो होना ही है, रेनफॉल बहुत ज्यादा है, माउंटेन रेन फॉरेस्ट है एंड ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट भी है, राइट। तो ये था दोस्तों Nilgiri Biosphere Reserve के बारे में।
तो दोस्तों that's the end of it. Nilgiri biosphere reserve को Veerappan की कहानी से थोड़ा सा रिलेट करके मैंने आपको समझाने की कोशिश किया। अब देखो दोस्तों, इस तरह रिलेट करने से ही चीज़ें याद रखेंगे। मेरी ये इनिशिएटिव जो है आप लोगों को कैसे लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स की वेट में करूंगा। और जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक एंड कमेंट के बिना मत जाएगा दोस्तों। आपको कैसे भी लगा मुझे बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.